नमस्कार जैहिंद जैभारत मैं निखत BTS निउस में आपका स्वागत करती हूँ आईए देखते हैं आज के समाचार जिन में से मेरे साथ अब मौजूर हैं श्री हनीफली साहब जो सिंट्रल वखवर कॉंसल के मेंबर हैं आईए जानते हैं उन से हुच खियाला आदे हुआ आपकी बीद तहरी हम ने सुनी है लेकिन आप में मतलब स्याद का रोशनी आपने निकला हैं ऐसा कि देखिए रभ कांफरेंस भी यहां पर जो मिर्मान आये थे जिसमें जो मिफ्टी भी थे आप मौलाना तरबे जबाद साहब जो एक नामबर हिंदुस्तार की एक नामबर शक्सियत थे वो यहां पर तश्युव लाए थे और इसके लावा मौलाना अदा दूरी उनिवर्सिटी के बाइश अच्छा अखला सेयद मिनुरस अनाबेदी सहाबी यहां पर तश्युव लाए थे और कई प्रोफेसर्स और उलमा मशायखिन के तमाम मुफ्टी इसमें एक खातुन मुफ्टी भी यहां पर आये थे तो जब यह इमाम हुसें के तानुख से कमाद चीजें वो तफसीर अब इसके बार मौना कल्बे जवा साब पर चूंकि मेरी सधारत थी तो मैंने तो अर्ग्नाजजर से काईश की थी कि मौना कल्बे जवा साब कुबला से पहले मेरी अगर तक्रेर हो जाती है तो मुनासिब है तो आर्गनाज़र ने ये कहा कि ने ये का आपकी आखरी में होना चाहिए तो जब मौलाना कलब दवास सहाब के तक्रिर हो जाती है और उनके उनकी समझवा कि इमाम हुसेंद के ओपर एक तफसीली जब रौशनी हो जाती है तो उसके बाद मेरे लिए मुनासिब नहीं कि मैं ये उनके बाद ये इमाम हुसेंद के ओपर कोई बात कर सकूँ क्योंकि आर्गनी वो तमाम चीज़ें हो चुकी थी और बहुत तफसीली बयान है जुन्मी उलमा एदीन का भी शीया आलिम एदीन का भी और हिंडू एक सहाथी का भी और उसी तरीखे से एक सिक कम्मुनिटी का लिए तमाम लोग बहुत ही अच्छा था था हुआ है तो चुके मेरी सदारत थी और उसमें एक बहुती तारीरी प्रोग्राम मैं कह सकता हूँ आज की तारीर में हुआ है और तमाम मजाहिब के जो ख्याल और फिक्र इमाम हुसेन के तालुक से थी उन्होंने अपने अपने अंदाज में इंसानियत का धर्स देते हुए जो बातें सामधे रखी है कि करवला के बाद ही इंसानियत का धर्स चालू हुआ याने इसलाम जिन्दा होता है हर करवला के बाद तो श्रीव इसलामी नहीं है बलकि इंसानिया जिन्दा हुई है करवला के बाद तो मौलाना के बाद याने मैं अगर याने करवला के तालुक से या इमाम हुसें के तालुक से अगर दर्ज लेता हूँ मैं तो मेरे लिए मुनासिव नहीं कि मुझे बोला ना ना के बाद था लिकिन फिर भी मैं जुरत करा उनके बाद बोलने की हनिर सब आपके ज़्वे को हमकड़ करते हैं और आपके ज़्वे को तस्रीम भी गन्म लेकिंगे क्योंकि वहां पे मैं मौझूद थी और मेरा भी सियासत से वावस्तगी है मैं भी मीचे भी नहीं हूं तो आपका एक जुम्ला क्योंकि मैं एक सियासी इंसान हूं इसमय क्या सकता हूं तो क्या सियासतदार कि या भी नहीं होते रॉष्ण स्पर एक जुम्ला को आप पकड़ लिए कि मैं सियासत दाव हूं मैं क्या कह सकता हूं लेकिन वह वं Umwelt Zentर कि मैं जवाब देखे आप मैं के एक तरफ यह हो ला कि मैं सियासदार हूं और तुनके सियासी प्रिक से मेरा थालोग है यह ज़रूर आप सुन देए लेकि उसके बाद आप यह नहीं सुनें कि मैं एक मजभी इनसान हूं और इमाम मुसाहिब का मानने वाला हूं जो पहले आप बताए कि मैं सियासी इंसान हूं प्रिमस्थे भी में फॉलोग करता हूं बोले आप यह हमने सब सुना है यह लेकि फिर भी वहां पे यानि हम जाना चाहेंगे कि क्या सियासदान होने से मजभ से वावस्तगी दूप होती है यह सच्चा होता है जो मजभ से लग सियासदान दूरूर हो लेकिन यह वह बात हो वे खिबला की कल्बे जवाद साहब की बात हो गही के बात हो गही के पर गोरान में इंसान को भी यानि उंचाही पे भी पहुंच आया और नीची रिवग बहु कर दिया तो आप दो भी कह रहे है थिरे किया आप मैं तो एक इम्बर रसूल से हमको धर्स सिकाते हैं, इंसानियत सिकाते हैं, एहल वैद के फजायल और मसायब बैयल करते हैं, इमाम हुसेल के फजायल और मसायब बैयल करते हैं, बहत्तर शुहदाय करवला के मसायब और फजायल बैयल करते हैं, तो उनके सामने तो बहुत हखीर और एक अधना मनना हूँ क्योंकि उनका लेवल मेरा है नहीं क्योंकि वो तो मजभी रहुमा है और मैं मजभ पे एक हजार परसंट खाया हूँ एक अधना परसंट लेकिन साथ में उनके लेवल का मैंने हूँ और अधना मुसल्मान हूँ और इक इंसान हूँ पर दो इंसान होँ और इनसान होने के बाद, चुके मैं मुसल्मान सराने में बैदा हुआ, मैं मुसल्मान होने के नाते, मैं अपने मज़भ पर घटतर खायम हूँ, और खायम है ते वे सियासे से जुड़ा हूँ, तो यह ने इनसानियत का दर्स और एहलिवायत का दर्स और शुहिदा करबला का दर्स, मौलाना कल्ब जवाद देने के पाद मेरा देना फत्तर नामरासिक है, और यह है कि यहने इंसानियत और इस्लाम इस्लामी फैला और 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 इस्लामी फैला साथ जग लड़ने के लिए तियार हुए थे, बेवाग से, उन्होंने तक्त थे नहीं लड़ते तो ना अज इसलाम बाखिये हुता, ना इंसानिक बाकिये ये शुद्री आपका टाइम आप देने के लिए वीडियो चैनल से बात करने के लिए आपकी मैं ममनूम हूँ और आपको मैं बहुत मुबारग बात देती हूँ इस तरीखेदा प्रोग्राम मुनख़त करने के लिए इंशाला हमको हमको यानि हम सब को इंतजा रहेगा कि इस बिए अपको पूस्ट प्रोग्राम के लिए आए थे ने आपको पूस्ट जिप्याश रहेजिए बिसमुल्लाग इरहेदा रहेदा था अपने कि थी अपने दाती काम से लेकिन मुझे रात पर फून मिला कि यौम इमाँ हुस्टारी बहुत बड़ी सादत थी कि मैं ऐसे ज अख्रियुद में कहा गया कि इनसानियत के लिए उन्हें अपनी जान खुर्बान के अपनी नहीं यह चोटे छोडे बच्चें की जिसमें छे महीने के बच्चा भी था तो हम तो यह कहते हैं जिसमें भी इनसानियत पाई जाती है वो इमाम हुस्टारी यहाद बनाता है यह हमारा कहना है जैसे कि ए्धार कि एल्ब्रदार कह φT पर आप इत्धार क्या बात कि इनसे हैं एक पहरी बात तो यह कि अमाम हुस्टारी का पैगाम जो जहां जहां भी जून हो और अपईदई लिए पहलुक exclusively करो नहीं जूम करो खाम करो यह करो यह का पूरी किताब मौजूज है कि यहां थे हिंदू भाई भी गए थे कर्बला में और उसके अलावा कुछ सुनी हजराद भी थे कुछ एसाई हजराद भी थे सब थे तो सब के सब मिलकर मौत के नाम पर मुतहद हो गए थे तो हमारे कहना है कि जब सब बजब वाले सब धर्वाले मौत के नाम पर मुतहद हो सकते हैं तो हम जिन्दगी के नाम पर को नहीं मुतहद हो सकते हैं लहाद हमको जिन्दगी के नाम अगर जिन्दा रहना है तो हमें दो से महबबत करना होगी, वरना हमारा मुल्क तबाह हो जाएगा, बलकि पूरी दुनिया इसी में तबाह हो जाएगी, अगर एक ज़रा से जंग भी हल्की भी छिल गई, तो फिर उस जंग के कोई रोकने वादा होगा ने, फिर दुनिया तबाही बर्वादी पर दाहने पर जाएगी, यह कहना वारा, इमामस्यान का पैगाम यह है, कि अमन से काम लो, और किसी पर जाती न करो, किसी पर दूर न करो, जैसा मैंने का कभी जंग छेड़ों नहीं अपनी तरफ से, कभी जंग में शुरुवात न करो, अगर शुरुवात नहीं होगी, तो भी जंग भी यह एक बहुतरीन पैगाम ममस्यान के करवला की मैदान में था, जो हर इंसान के लिए, हर हुक्मरा के लिए, हर हुक्मत के लिए, हमको समझते हैं, यह महाँ पर है, आज हम लोग सलार जंग म्यूजियम में मौजूद हैं, जहां पर स्टेट प्रेसिडेंट माइनर्टी मोर मौचा के मौम्मद अफसर पाशा हमारे साथ में है, आईए हम बात करते हैं मौमद अफसर पाशा सबसे, आज मैं बेशक बोल सकता हूं, हाज़ात इमाम हुसिन रजी उल्ला ने सबसे यह दुनिया में सबसे पहले ख्रांतिकार बोल सकता हूं, क्योंकि हक के लिए लड़ा मौमद अफसर पाशाई का एक एक एक्जांपल इमाम हजरत हुसिन रजी उल्ला है, तो हर खोओं आपके हक के लिए लड़ना है और जो कुस हाशिल करना है, महत्मा गांदी जी ने बोला और अपने रेंदर मोडी जी भी बोला है, अगर हिंदुस्तान आगे बढ़ने के ल किलने के लिए हम तयार हैं, कुछ दीगर मजाहिब के लोगों ने जैसे सरदार जी वगरा ने हिसा लिया इस प्रोगाम में, बहुत अच्छा लगा, पबलिक ने भी बहुत अच्छे से सुना उन लोगों को, अब उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? मेरे बहुत इसाई भाहन भी है, हर मजब के लोग अपने रजी उल्ला के लास्ते पर चलने लिए, आज से पत ले लिए, मैडम से बात करेंगे, आइए देखते हैं, बात करेंगे, आपका नाम मैडम, मैनार्टी मोच्छा महिला प्रमक, बताएं इस प्रोगाम के बारे में में बताएं कैसा सोचते के आपके तरफ से, आपके नजरीय से कैसा देखते हैं? जाला बावंदी, अन्नी रकाल, अन्नी मतालनी कलिपी इकड़ कुर्च वड़ो मनमाट, अधी युका मुस्लीम अने वककटेगा आखुटा, प्रतिवाल सिख्क लोच्र क्रिष्टेन सोच्छा, अंधर मुच्छा मालागे, मनन बार्देसम लो मनम अन्नी मतालनी कल्सुन म मेलागो, बारत माथ कि बन मंदरम बिडिल गाउन ओंगा बटी मनंदरम कल्सिन अड़ वाली इदटेवाल दर्मानी मनमे अटलागा आदरीन चाली, वालने गवर्वी इंचाली, वालत बड़ो मनमाट संतोश्यम लो दुख्यम लो मनम पाल बंच को अलनी इन को और कुटना अब बाते हैं, असलाव ने जी, मैंटिक गोलकुंडा माइनरिटी मुर्चा प्रेसिडेंट की हैसियस से, और सबसे पहले जो है, इनसानियत का जिस तरह से हमारे सदर महतरम अली जनाब अफसर पाशा सहाब बता रहे थे कि, इमाम मजलूम कर्बला, इमाम हुसाइन का ऐसा इस दोर में हमको किस तरह से फैसले लेना है, ये सब को आशना करते हैं, असलाम मुझे हुसाइन ही कहने पर फखर महसूस होता है, दुनिया की काइना जो चल रही है, इमाम हुसाइन अगजे लाहना की जहादत के बात है, मैं भी एक शेर से इस प्रोगाम को शूरू करना च हजीर है, हतले हुसेन, असल में मरगे जीर है, इसलाम जिन्दा होता है, अर करवला के पास, अखिनल, आज की समयफिन पे, इस महफिन के सदर, जनाब हनीफ अजी साब, इज़त आप रुक लें, संटर्डर वख को उसल, तो मेरे बहुत पुराने दोस्त है, मैं समझता हमेशा गुलाखात करते हैं, मैं अपनी पार्टी से लगा रहा, और वो भी अपनी पार्टी से मुसासिर, काफी हरसे से एक साथ काम कर रहे हैं, आज की महिन में है, खास तो उसे मौलाना, अलामा, कलब जवा साहब भी बहुंचित है, उसके लिए पड़ी पकर की बात हमार जनाब मौहमाद शाह प्रदीन साहब, सिकर्टरी प्रदेश कांदर्स कमेटी, प्रोफिसर डाक्टर अयनुल हसान आगिती साहब, वाइस शासर बाउलना आजाद, नैशार अर्दू उनिवर्सिती, प्रोफिसर डाक्टर सेयद अभी उतिन खातरी साहब, प्रोफिसर क्योंकि गुरु राज़ जी हमेशा इसलाम से बहुत अच्छी तरीके से मुदाल्या किये, और इमाम हुसेम की शाहदत पर उन्हें भी काफी रभगा इजाद किया, और जनाब डाक्टर दीये, नसिमन साहब, और खासर से इस जल्से के रुएरा, डाक्टर तब्रेस हुसा काफी कोशिश करते हैं, इस माइफिल को सुभी लोगों के इन्वाइट किया है, और डाक्टर खुद्वतिन साहब माहर ने अच्छी आप शुक्याद को जो आनलाइन पर मौझूद है, और बहुत से खवातिन और हज़राद, और मेरे भाई जो, यकिनल, इमाम हुसेम की श र्णी तालीम देगी लिए जो एंसान हकके लिए रड़ता है उऑ इन्सार होता है, इमाम हुसेम नदी और दस महरम को उन्होंने शाहदद था की और शहीद जो हुए, वह हक के लिए भूए, को इसलाम पहलाने के लिए, लिए इसलामी जन्ग नहीं थी इसलाम, तारिख इसलाम में अजारों जन्गें भी है, जहां हम लोगाने फत्वात था की है, मर्वश जो बातिल था, उसे खत पड़ा, सबाखामों सबाख क्या हैं. सरकार अदौन ने हमेशा इस बात कहा करते थे, मैं हुसें रजिए नहीं हुँ, मैं हुसें से हूँ, हुसें मुझे हैं. हमेशा उन्हें सारी काईला, सारी मखलुख हमेशा याद करना से घी. आजि इमाम उसें को नजियाला को मुस्लिम नहीं हिंदो भाए के बहुत इतराम करते हैं, आप जानते हैं इस तिरहाना तैलिक में, तिरहाना मूमिंट में, तिरहाना के अंतर, हमारे सीम साबने हमेशा उनकी याद को आद लिक्या, हमारे जो बड़े बड़े जो भी प्रोग्राम्स होगा करते थे उसमें अलम मुबारख बराबर रहता था वो बताते थे यह जो रास्ता बताया है आपके लिए लड़ने का वो इमाम रजी अल्रा ने बताया उसमेर हम लोग अमल करना चाहिए चलना चाहिए आज दस मौरब क लिए सारे हिंदुस्तान में इंतजामाद नहीं थे मार हमारे पास बीके अलम के इंतजामाद इस तिल्गाना इस्टेट में काफी अच्छी तरिके समाना आए गये और हम यहीं चाहते हैं कि हमेशा उनकी तालीम को हम बंते जर्म रगे और उनकी हद के लिए हमेशा बाति जर्देर रहे जंग कर्बला एक्सी टेंटी जिसमें इमाम हुसें रजी अलाने अपने अफ़ाद खांदान के साथ जो जूला बहत्तर लोग ते जोंके अफ़ाद खांदान थे दूसी जानी यजित के अजारों सिपाई थे उन्होंने बहुत से जल्म हमारे इमान हुसें इस तारीखी जंग हो जब तक दुनिया खायं रहेगी जरूर उसे याद रखा जाएगा इमाम हुसें अपनी जिन्दगी में और इस जंग में एक हमें बहुत बढ़ा सबब दिया है इस सबब को हमेशा याद करना चाहिए और इमाम हुसें के जो तालिमात है उनका जो रा सब्सक्राइब को हम बड़े को लिखिनान महरों का मैना हमारे लिए खम का मैना है अभी उससे पहले यह बात जरूर कहीं गई गई लोग कहते हैं गयर मुस्किन भाया को नहीं मालूम है यह पर्डूगा सुपा का अंक्शलोई बंबार्ट तो इसकि हम लोगा तक बात आज्देघर से मुखाना किया अजब तक मुखाना कर दें अपने स्मेस्मेद आगे इसलिए हमें हमेशा उनको याद रखना से इनके बताएवे अगदा ऑख और वातिल का अंग के लिए हमेशा हम आवाज उढ़ाना है तक हरिक का फर्ज़ एं पर खासतर से मुस्म्मान का मैं एक चार शेयर हैं जिसी जिने जोश मली आवादी के उनकी रुगाई है मैं पढ़कर अपनी बात सतंब करना चाहता हूं कि आपके बहुत से बड़े-बड़े उल्मा अधरात मौझूद है इस बारे में वह तफ्सीर जरू सिंदा लेंगे मगर हमेशा हम इमार में हुसान हैं रजियर अल्मा का हिल्म मुबारक पर हम धट्टी भी देते हैं और हुकुमत दर्स बहुत इतराब किया जाता है हमारी सिंदा भी कई बार गए वो चाहते हैं एक बार उन्हों ने पात हमारे कई शिया हदरात मौझूद है भी के अल्म को धट्टी देने के लिए आए उ जोश मली अबादी साहब ने चार अशार लिखे हैं क्या सफ क्या सिर्फ मुसल्मानों के प्यारे हैं हुसें क्या सिराख नुए बश्र के तारे हैं हुसें जिराख नुए बश्र के तारे हैं हुसें इन्सान को बेदार तो हो लेने दो इन्सान को बेदार तो हो लेने दो ह कर ख़ोन पुकर हमारे हैं हुसे भीया अरिना थकति है अयो नहीं इस मधों अधना अधने हम मिन अप्वी इबादि नहीं और फॉबडलने हम आला कती ए हिंदुस्ता मन्तजरतम है जिसके सद्खेन पाखी ये इसलाम है चाहिकर बोग्षी याद किया जाता है और आने के ये दावत दी जाती है आज यहां पर मौला कल्वी जवाद साथ की मौजू की जवाद का इहाद कर रही है कि हुसेनी में आईए प्रोग्राम को आगे बढाते हैं तो अनों मौज़र समेमान को परवाद कांशार साथ ने शनले इंड ने इन्योर्ट सिटी जवाद नाव से इनुरसंद आप इन साथ भी तश्रीब लाच उकिए इन्सान को बेदार को दो हरकों पुकारेगी है बहुत अच्छा जलाम का शेट अभी अधाता ने सुनाया आई नाजित मौतरम हदरात क्योंके तमाम में मानान दशीद आ चुके हैं और एके बात दी गए तो शाल पोशी भी जाएगी सब्की ने जी सकता। मतरम हदरात एक रोजा याद रुसेंद और हमारी जिम्मेदारियां कौंट्रेंस में आपकों का तहदिल से इस्तवाद किया जाता है इसे के साथ ये समाचार समाप्त होते हैं। दौा और उमीद यही कि आप जहां कहीं भी हो खेर और आफियस से हो आपकी हर सूख खुचगवार हो और हर खुचगवार सूख का अन्जाम बखेर हो। इनी दौाओं के साथ मुझे और मेडियर टीम को दीजे इजाज़त लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहें बीटियस नियोज जैहिन। मुझे खर खेले खिक ब्सक्राइब इनी लाइक टूलें ह साथ मुझे खिक जैहिनो